नमस्ते बच्चों, मेरा नाम निर्मल कुमार गुप्ता, मेरे साथ है सुशीला चौधरी। आज हम कक्षा 9 के हिंदी विषय की पाठ्यपुस्तक क्षितिज के गद्यखंड का अध्याय 2 का भाग 2 पढ़ेंगे। लेखक है राहुल सांकृत्यायन। अध्याय का नाम ल्हासा की ओर। बच्चों, वीडियो के प्रथम भाग में हमने इस पाठ का सार पढ़ा, जिसमें राहुल जी की तिब्बत यात्रा का वर्णन था। वीडियो के इस भाग में हम प्रश्न उत्तर हल करेंगे। शुरू करें बच्चों। प्रश्न। बच्चों, इसमें आपके सामने 4 विकल्प है, जिनमें से एक सही विकल्प चुनकर आपको लिखना है। राहुल सांकृत्यायन ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया सन 1928 में, सन 1930 में, सन 1932 में, सन 1935 में। सही उत्तर है सन 1930 में। प्रश्न 2, राहुल सांकृत्यायन का मूल नाम क्या था? उत्तर है केदार पांडे। प्रश्न 3, तिब्बत में किस धर्म के अनुयायी रहते हैं? उत्तर है तिब्बत में बौद्ध धर्म के अनुयायी रहते हैं।
प्रश्न 4, लेखक को छद्मवेश बनाकर यात्रा क्यों करनी पड़ी? उत्तर है, उस समय भारतीयों को तिब्बत यात्रा की अनुमति नहीं थी, इसलिए लेखक ने छद्मवेश में यात्रा की। प्रश्न 5, तिब्बत की सामाजिक स्थिति का वर्णन कीजिए। उत्तर है, तिब्बत में जाति पाति छुआछूत नहीं था, पर्दा प्रथा का अभाव था, समाज में आपसी प्रेम और विश्वास था। बच्चों, ये थे इस पाठ के प्रश्नोत्तर। आशा है आपको समझ आए होंगे। इन्हें अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखें। धन्यवाद।